हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे 21 नवंबर 2022 का Current Affairs. तो पहला हम लोग क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के अनुसार 2023 में विश्व का सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन होगा? तो 2023 में यूनाइटेड नेशंस के अनुसार भारत का सर्वाधिक आबादी वाले, दुनिया का सर्व, सर्वाधिक आबादी वाला देश भारत होगा। चाइना दूसरे नंबर पे आ जाएगा और तीसरे पे यूनाइटेड स्टेट्स रहेगा। तो हम लोग टॉप फाइव में देख लेते हैं। पहला रहेगा जो भारत हो आ जाएगा, दूसरे पे चाइना रहेगा, तीसरे पे हमारा रहेगा यूएसए रहेगा, चौथा पे रहेगा इंडोनेशिया, पाँचवें पे ब्राज़ील, छठे पे पाकिस्तान, सातवें पे बांग्लादेश। तो 2023 में भारत सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन में भारत को परिवार नियोजन नेतृत्व का कौन सा पुरस्कार जीता? तो भारत ने इसमें एक्सेल पुरस्कार जीता है, जिसे उत्कृष्ट पुरस्कार भी बोलते हैं। परिवार नियोजन के लिए भारत को दिया गया। किस प्राइवेट कंपनी ने निजी तौर पे पहला रॉकेट लॉन्च किया है? तो स्काई रूट एरोस्पेस ने भारत की सबसे पहला निजी निजी रॉकेट लॉन्च किया है, जो इसरो इसरो के सहयोग से किया गया है स्काई रूट स्पेस के द्वारा। स्काई रूट एरोस्पेस का हेडक्वार्टर है जो हैदराबाद में है। कौन सा राज्य है कोरोना महामारी के बाद नई कंपनियों को खोलने में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो महाराष्ट्र है जो कोरोना महामारी के बाद नई कंपनियों को खोलने में पहले स्थान पर है, दूसरे पे यूपी है। अठारह नवंबर को दो, अठारह नवंबर 2022 को पूरे अफ्रीका में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अफ्रीका औद्योगिकरण दिवस मनाया जाता है अठारह नवंबर को। छठा क्वेश्चन है हमारा कि दक्षिण कोरिया में एशियाई एयरगन चैंपियनशिप में कौन सा लोगों ने स्वर्ण पदक जीता? तो रिदम सांगवान और विजयवीर सिद्धू ने इसमें स्वर्ण पदक जीता है। यूरोपियन काउंसिल की स्थापना करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन सी बनी? यूरोपियन काउंसिल की स्थापना करने वाली विप्रो। पहली भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर कौन बनी? लांस नायक मंजू। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर कौन बनी? लांस नायक मंजू। पीएसयू में मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक में, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में सीईओ और एमडी का अधिकतम कार्यकाल कितना निर्धारित किया गया है? दस साल। जो पब्लिक सेक्टर बैंक है उसका उदाहरण है कि एसबीआई है, पीएनबी है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, जो पीए पब्लिक सेक्टर बैंक के उदाहरण है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार बर्ड ऑफ द ईयर कौन सा बना? होमर है जो कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार बर्ड ऑफ द ईयर 2022 बना है। आकाशवाणी का महानिदेशक अतिरिक्त अतिरिक्त परिवार किसे दिया गया? वसुधा गुप्ता को। ओएनजीसी के अगले प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो ओएनजीसी के अगले प्रमुख अरुण कुमार सिंह को नियुक्त किया गया। किस राज्य सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया है। बाल यौन शोषण, दुर्व्यवहार और हिंसा की रोकथाम और उपचार के लिए पहला विश्व दिवस कब मनाया गया? 18 नवंबर 2022 22 से बाल यौन शोषण दिवस मनाया जाएगा। हर एक जो 18 नवंबर के दिन रहेगा बाल यौन शोषण दिवस मनाया जाएगा। बंडारू विल्सन बाबू किस देश में भारत के राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो कोमोरोस में विल्सन बाबू हैं जो यहाँ का राजदूत नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में भारत और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो साइबर नीति के तहत पांचवा साइबर वार्ता आयोजित किया गया है, ऑस्ट्रेलिया, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांचवी साइबर जो वार्ता हुए नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राम से संबंधित रामायण और कृष्ण से संबंधित महाभारत सर्किट बनाने का निर्णय लिया है? ये उत्तर प्रदेश ने किया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों के पेंशन को दस हज़ार से बढ़ाकर बीस हज़ार करने का निर्णय लिया है? तो यह महाराष्ट्र सरकार ने किया है। हाल ही में Indian space research organisation ISRO ने पहले निजी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण कहाँ से किया? तो श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से किया। जो इसे जो लॉन्च किया गया है पहला निजी रॉकेट, वो उसका नाम है विक्रम एस, और जो जिसके द्वारा लॉन्च किया गया है वो स्काई रूट स्पेस एजेंसी है, जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। और जो अभी इसरो का प्रमुख है वो एस सोमनाथ है। हाल ही में आठवीं नॉर्वे भारत संयुक्त कार्य समूह समुद्री बैठक कहाँ आयोजित की गई? ये मुंबई में किया गया। नॉर्वे और भारत की की संयुक्त कार्य समूह समुद्री बैठक, तो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। हाल ही में पश्चिम बंगाल का राज्यपाल किन्हें नियुक्त किया गया? तो सी वी आनंद बोस को पश्चिम बंगाल का राज्यपाल नियुक्त किया गया। इससे पहले पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल थे जगदीप धनखड़, उन्हें उन्हें भारत का उपराष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। हाल ही में कोरोना के बाद सर्वाधिक कंपनियाँ खोलने में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो ये महाराष्ट्र है जो कोरोना के बाद सबसे ज़्यादा कंपनियाँ, साठ हज़ार से ज़्यादा कंपनियाँ यहाँ पे खोली गई, और दूसरे नंबर पे है उत्तर प्रदेश। हाल ही में ओएनजीसी के अगले प्रमुख के रूप में किन्हें कुछ चुना गया है? तो ओएनजीसी के अगले प्रमुख के रूप में अरुण कुमार सिंह को चुना गया है। अर्जुन पुरस्कार से पुरस्कृत हाल ही में अब्बास मुंतशिर का निधन हुआ, वह कौन थे? बास्केटबॉल खिलाड़ी थे। अब्बास मुंतशिर भारत के बास्केटबॉल खिलाड़ी थे। हाल ही में राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया? सूरज भान को नेशनल पेंशन ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस देश ने excellence in leadership in family planning मतलब परिवार नियोजन में भारत ने कौन सा पुरस्कार जीता? तो परिवार नियोजन में भारत ने एक्सीलेंस पुरस्कार या उत्कृष्टता पुरस्कार जीता गया। ये हम ये आज का हमारा Current Affairs था 21 नवंबर 2022 का। तो अब हम लोग कल मिलते हैं। Thank you.